नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर आधारित ये वीडियो श्रृंखला लगातार चल रही है और इसका अगला पार्ट आप देखने जा रहे हैं। यहाँ लिखा हुआ है सारांश। अब प्रश्न ये उठता है कि सारांश किस चीज़ का? कोई चीज़ जब हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं तभी तो उसकी समरी देखते हैं। तो यहाँ समरी हम लोग इस चीज़ की देख रहे हैं कि पीछे हमने ये देख लिया है, इससे पहले वाला वीडियो लेक्चर अगर आपने कवर किया है तो उसमें हमने ये देखा कि अंग्रेज़ों का भारत में आगमन होता है और सिर्फ अंग्रेज़ भारत में आने वाले अकेले नहीं थे, उसके अलावा पहले से ही पुर्तगाली आए हुए थे और बाद में आते हैं फ्रांसीसी, इसके अलावा डच, डेनिश, ये सब जितनी शक्तियां हैं ये भारत में प्रस्थान करती हैं, मतलब यहाँ पे इनका पदार्पण होता है। उद्देश्य वही था, व्यापार करना, फायदा कमाना। लेकिन जब ये यहाँ पे आते हैं तो यहाँ की ज़मीन इन्हें फायदेमंद दिखाई देती है, लगता है कि ये तो मुनाफे का सौदा है। और उसके बाद ये लोग कर, यहाँ पे जड़ जमाने का प्रयास करते हैं, अपनी फैक्ट्रियाँ वगैरह लगाते हैं और तत्कालीन जो मुगल रूलर्स होते हैं उनसे परमिशन प्राप्त करते हैं, समय समय पर कुछ जो बहकावे वाला काम है उसको करते हैं। तो इस प्रकार से इनका काम चलता रहता है। अब ऐसा है कि जब एक ही चीज़ के लिए एक से ज़्यादा लोग प्रयास करते हैं तो प्रतिस्पर्धा होती है, कंपटीशन होता है, और यहाँ जो कंपटीशन होता है उसके परिणाम स्वरूप युद्ध होते हैं। तो आप देखेंगे कि वेदरा का युद्ध होता है, वांडीवाश का युद्ध होता है, और इसका नतीजा ये होता है कि यहाँ से डच और फ्रांसीसी जो हैं वो पहले से ही साफ हो जाते हैं और अंग्रेज़ों का रास्ता अब साफ है। लेकिन अब रास्ते में बाधा कौन था? ये मुगल जो बादशाह थे, मतलब जिनका केंद्रीकृत शासन था वो थे, और उसके अलावा जो इनके स्थानीय स्थापित किए हुए नवाब थे, जैसे कि बंगाल का नवाब है या अवध के नवाब हैं, तो ये लोग रास्ते में बाधा थे क्योंकि ये रुकावट डाल रहे थे। तो अंतिम निर्णायक युद्ध होता है प्लासी के युद्ध में बंगाल वाला क्षेत्र वैसे भी अंग्रेजों के हाथ में आ जाता है। तो क्लाइव की ये जो नीतियां हैं ये आगे भी चलती हैं और उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ का जो बक्सर का युद्ध है वो हो जाता है और उसके बाद ये निर्णय हो जाता है। मतलब कहा जाता है, एक कथन है कि प्लासी के युद्ध में जो दस्तावेज तैयार हुआ था, जो स्थितियां अभी अस्पष्ट दिखाई दे रही थी, वो सत्रह सौ चौंसठ तक आते आते एकदम क्लियर हो जाती हैं और उस जो दस्तावेज यहाँ पे तैयार हुआ था उस पर हस्ताक्षर हो जाते हैं, मतलब सही लग जाती है, अर्थात अब यही होने वाला है, मतलब वास्तविक अब यहाँ पे प्रशासक कौन होगा, अंग्रेज होंगे। और उसी का सारांश हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। साथ ही साथ हमने ये भी पीछे देखा था कि मुगलों के पतन के क्या कारण थे, मुगल यहाँ पे असफल क्यों हो जाते हैं, मतलब उनके जो बाद वाले उत्तरवर्ती मुगल शासक हैं वो किस प्रकार की अयोग्यता रखते हैं जिसकी वजह से उनका पतन होता है। साथ ही साथ फ्रांसीसियों का पतन क्यों हुआ, पुर्तगालियों के साथ ऐसा क्यों हुआ, मतलब वो क्यों नहीं टिक पाए, ये सब भी हमने देख लिया था। यहाँ उन्हीं चीज़ों का हमें सारांश देखना है। तो सारांश ये है कि ब्रिटिशों की विजय होती है, अंतिम तौर पर जो ब्रिटिशर्स हैं वो जीतते हैं। अब ये संयोग था या इरादतन था, मतलब ये पहले से ही एकदम बढ़िया इसको वेल मैनेज किया गया था या ये एकदम से एट रैंडम हो जाता है।
तो यहाँ अगर देखा जाए तो ब्रिटिश काल की शुरुआत कब होती है, इसके अलावा ब्रिटिश सफलता के कारण क्या है। तो यहाँ अगर देखा जाए, ये दोनों शब्द आप देख रहे हैं, पीछे आपने इसका फैसला कर लिया है, ये संयोगवश भी था और इरादतन भी था, दोनों चीज़ है। मतलब इनके पास स्ट्रेटजी भी थी अंग्रेजों के पास शासन करने की, और ये बखूबी जानते थे कि अपने जो प्रतिद्वंदी हैं उनको कैसे परास्त करना है। और ये कुछ हद तक संयोग भी था, मतलब ये एक संयोग मात्र भी हो सकता है। जैसे आप देखिए कि पुर्तगाली कमजोर पड़ने लगते हैं तो उनका जो रवैया है, उनका जो इंटरेस्ट है वो बाहर की ओर होने लगता है, मतलब पश्चिम की ओर रुझान होने लगता है। ऐसे ही डचों को आप देखेंगे तो कुछ तो इनका भाग्य भी था, इनका गुड लक था, और दूसरी चीज़ ये कि इनका सहयोग भी अच्छा था। अब इसके बाद देखिए ब्रिटिश काल की शुरुआत कब होती है, ये सब हमने देखा। ब्रिटिश सफलता के कारण क्या थे ये भी हमने देख लिया है। अंग्रेजों की बंगाल विजय जो होती है प्लासी के युद्ध के तौर पे, ये पूरे बंगाल पे अपना कब्जा स्थापित कर लेते हैं। बंगाल का तत्कालीन नवाब सिराजुद्दौला रहता है और उसी के समय में क्लाइव के नेतृत्व में जो अंग्रेजी सेना है वो इसके खिलाफ युद्ध छेड़ती है। और युद्ध कुछ खास होता नहीं है क्योंकि यहाँ जो पूरी सेना है उसको, उसमें फूट डालकर क्लाइव मीर जाफर के सहयोग से पूरे युद्ध को जीत लेता है। ये सब चीज़ें होती हैं। अलीनगर की संधि ये महत्वपूर्ण घटना है। प्लासी का युद्ध होता है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। सिराजुद्दौला पर रॉबर्ट क्लाइव की जीत ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की जो नींव है उसको डाल दिया था। मतलब एक आशंका यहाँ से पैदा हो गई थी कि अब यही जो है पूरे भारत में होने वाला है। बक्सर का युद्ध इसका निर्णय कर देता है। बक्सर के युद्ध में अगर आप देखें, इसका पूरा रूप देखिए, बक्सर के युद्ध में यानी सत्रह सौ चौंसठ में बंगाल के नवाब, अवध के नवाब, मुगल बादशाह की जो कंबाइंड आर्मी रहती है, संयुक्त सेना, वो बक्सर में, बक्सर बिहार का एक क्षेत्र है, वहाँ पे क्लाइव के नेतृत्व वाली जो अंग्रेजी सेना होती है उससे परास्त हो जाती है। और इसके बाद बक्सर के युद्ध के बाद कोई रोकने वाला नहीं बचता है। उसके बाद एक औपचारिकता बचती है इलाहाबाद की संधि, जो कि अकबर के द्वारा बनवाया हुआ जो इलाहाबाद का फोर्ट है, किला है, उसी के अंदर होती है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो तत्कालीन मुगल बादशाह है शाह आलम द्वितीय, उसको पेंशन भोगी बना दिया जाता है और पूरा जो अधिकार क्षेत्र है वो अंग्रेजों के हाथ में आ जाता है। ये सारी चीज़ें होती हैं, तो घटनाओं को आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अवध के नवाब के साथ संधि होती है, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के साथ संधि होती है, वही इलाहाबाद की संधि, वही चीज़ है। इसके बाद आप मैसूर पर जो ब्रिटिशों की विजय है उसको देखेंगे। मुगलों का रास्ता तो यहाँ से उन्होंने साफ कर लिया था, मतलब उन्हें एक तरह से किनारे कर दिया था, पेंशन भोगी बना दिया था, अब वो अंग्रेजों की दया पर निर्भर हो गए थे। लेकिन अब मैसूर पर जो यहाँ पे ब्रिटिश साम्राज्य की विजय होती है उसको अगर देखा जाए तो इसके लिए आसान रास्ता नहीं रहता है, युद्ध यहाँ भी लड़ने पड़ते हैं। तो आप देखते हैं कि पहला आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ सड़सठ उनहत्तर में। यहाँ हैदर अली और टीपू यानी बाप और बेटे, ये दोनों लोहा लेते हैं और दोनों का रुझान फ्रांसीसियों की तरफ था, मतलब फ्रांसीसियों का, का जो नियम कानून था, उनकी नीतियाँ थी, ये इन्हें ज़्यादा पसंद आती थी और इस वजह से ये फ्रांसीसियों से सहयोग मांगने में जरा भी गुरेज नहीं करते थे। अंग्रेज़ों को इसी बात का डर था कि अगर मैसूर साम्राज्य फ्रांसीसियों को इन्वाइट कर लेता है और अपने यहाँ संरक्षण दे देता है तो जो वांडीवाश में हमने धो रखा है वो फिर से लौट आएंगे, तो इसका डर इन्हें सताता है और इसीलिए अंत में सहायक संधि लाई जाती है। देखिए इसके बाद द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये सत्रह सौ उन्यासी से लेकर चौरासी तक का है, तृतीय जो है वो सत्रह सौ नब्बे से लेकर बानवे का है और चौथा जो है वो सत्रह सौ निन्यानवे में होता है। और यहाँ पर जो टीपू सुल्तान है उनकी मृत्यु हो जाती है और वो शेर थे वास्तव में, और यहाँ उनका जब देहावसान होता है तो अंग्रेजों को अंग्रेजों की राह रोकने वाला कोई नहीं रहता है। इसके बाद आंग्ल मराठा संघर्ष भी होता है।
जब आप दक्कन में पैर रखने का साहस कर रहे हैं, दक्कन में अपना वर्चस्व स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मराठों से आप न टकराएं ऐसा नहीं हो सकता। मराठे यहाँ की मूल शक्ति थे और ये शेर कहे जाते थे। तो यहाँ अगर आप देखें तो पहला आंग्ल मराठा युद्ध होता है 1775 से लेकर बयासी में। उसके बाद दूसरा जो होता है वो 1803 से लेकर 1805 तक होता है। अब एक बात यहाँ भी है कि जो पानीपत का तीसरा युद्ध था उसमें अफगानों से लड़कर मराठों का बुरा हाल हो गया था, मतलब मराठे जो है वो बेकार हो जाते हैं, मतलब मराठा शक्ति का एक तरह से वहाँ से पतन हो जाता है। नष्ट तो नहीं होते हैं लेकिन अब इस काबिल नहीं बनते हैं कि मतलब वो अंग्रेजों का, अंग्रेजों का सामना कर सकें या जीत सकें। इसके बाद जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध है वो 1817 से लेकर 19 में होता है और मराठाओं की पराजय का जो कारण है वो यहाँ पे आप देखते हैं, इतनी सारी चीजें इसमें आपको दोहरानी है। इसके बाद सिंध विजय, सिंध विजय की जो तारीख है वो है अठारह पंजाब का जो क्षेत्र था उसमें अमृतसर की जो संधि है वो आप देख रहे हैं 1809 की है। ये महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच में होती है। पहला आंग्ल सिख युद्ध उसकी जो तारीख है वो 1845-46 है, उसके बाद जो दूसरा है वो अठारह है। और ब्रिटिश परमोच्चता की अगर बात की जाए तो वारेन हेस्टिंग्स की जो रिंग ऑफ फेंस यानी घेरे की नीति थी उसको भी हम लोग देखते हैं। इसके बाद सहायक संधि की बात आती है। सहायक संधि में कौन कौन से राज्य शामिल थे, कब करते हैं सहायक संधि, मतलब इसे एक्सेप्ट कब करते हैं, ये सब चीज़ें हम देखेंगे। सहायक संधि ये वेलेजली के द्वारा लाई जाती है और भारत में इसका पहला प्रयोग किसने किया था, तो वो एक फ्रांसीसी गवर्नर था जिसका नाम था डुप्ले। डुप्ले इसका सीमित प्रयोग करता है, बड़े पैमाने पर नहीं, और इसमें वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होता है, आंशिक तौर पर सफल होता है। लेकिन वही काम अंग्रेजों ने किया और वो सफल रहते हैं वेलेजली के ज़माने में। सहायक संधि में होता यह था कि पूरे राज्य क्षेत्र को, मतलब मान लीजिए कोई राज्य है, कोई रियासत है, वहाँ पे राजा बना रहे, वहाँ जो राजा पहले से काम कर रहा था वो काम करेगा, लेकिन राजा को एक चीज़ माननी पड़ेगी, अगर वो सहायक संधि को एक्सेप्ट कर रहा है तो उसको एक चीज़ माननी पड़ेगी कि जो अंग्रेज़ों की आर्मी है उसे उसे अपने राज्य में रखना पड़ेगा अपने खर्चे पर, और साथ ही साथ अपने जो बाहरी मामले हैं, विदेशी मामले हैं, वो अंग्रेज़ों के अधीन करने पड़ेंगे, यानी बाहर की दुनिया से उसका कोई लेना देना नहीं। कहने का मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि आपको घर के अंदर बंद कर दिया जाए और कहा जाए कि घर के बाहर मत निकलना, घर के बाहर के किसी व्यक्ति से, मतलब बाहर किसी भी आदमी से संपर्क मत रखना, अंदर ही तुम्हें भोजन पानी सब कुछ मिलता रहेगा, अपना चैन से वहां पे मौज मनाओ। यही स्थिति थी, अर्थात आज़ादी छीन ली जाती थी और विदेशी जो मामले थे उसको अंग्रेज अपने अधीन कर लेते थे। तो यहाँ अगर आप देखें तो हैदराबाद सत्रह सौ अंठानवे, अठारह सौ, और हैदराबाद का जो निज़ाम था उसको मराठों से बहुत डर लगता था, तो वो यहाँ पे पहले एक्सेप्ट कर लेता है कि भाई मेरा मामला तुम लोग रखो, हमें मराठों से बचाए रहो बस। इसके बाद मैसूर, मैसूर तो विवशतावश टीपू सुल्तान की मृत्यु के बाद यहाँ पे जो अल्पवयस्क शासक है उनको गद्दी पर बैठा दिया जाता है और वास्तविक नियंत्रण अंग्रेजों के हाथ में आ जाता है। तो कुल मिलाकर सत्रह सौ निन्यानवे में ये चला जाता है। तंजौर को देखिए सत्रह सौ निन्यानवे अक्टूबर, अवध को देखेंगे आप अठारह सौ एक नवंबर, पेशवा अठारह सौ एक दिसंबर, बरार के जो भोसले थे ये अठारह सौ तीन दिसंबर, सिंधिया फरवरी अठारह सौ चार, उसके बाद जोधपुर अठारह सौ अठारह, जयपुर अठारह सौ अठारह, मछेरी को देखिए आप अठारह सौ अठारह, ये डेट है कौन सा कब। उसके बाद बूंदी को आप देखेंगे अठारह सौ अठारह और भरतपुर का भी वही है। यहाँ तक हमने देखा। इसके बाद आप देखते हैं कि वास्तविक जो ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक हैं वो दो ही हैं, एक तो वेलेजली है, दूसरा डलहौजी है। तो डलहौजी को देख लेते हैं, इनका जो व्यपगत सिद्धांत था यानी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की बात की जा रही है, अठारह सौ अड़तालीस से शुरू होता है। डलहौजी आता है और पहला काम यहीं से शुरू करता है। अठारह सौ अड़तालीस से ये लगातार नॉन स्टॉप अठारह सौ छप्पन तक चलता है। कैसे?
सतारा का सबसे पहले विलय होता है। डलहौजी जब भारत में आता है तो वो देखता है कि यहाँ की जो प्रिंसली स्टेट है, जो कि सबसे ज़्यादा मात्रा में भारत में है, यानी रजवाड़े, इनकी अपनी वैध संतान कमी है। मतलब ये निसंतान या तो होते हैं और नहीं तो फिर संतानें होती भी हैं तो कन्याएँ होती हैं, जो वाजिब उत्तराधिकारी हैं उनकी विशेष कमी है। और ये गोल्डन चांस है, मतलब अगर इसी चीज़ को हम आधार बना के राज्य को हड़पना चाहें तो हड़प सकते हैं। और इसीलिए वो कहता है कि दत्तक पुत्र अलाउड नहीं, मतलब आपका अपना निजी पुत्र है तब तो आप गद्दी पर बैठाइए और वो जायज़ होगा, लेकिन अगर आप किसी व्यक्ति को गोद लेकर और उसे अपना उत्तराधिकारी घोषित करते हैं तो सरकार इस चीज़ को नहीं मानेगी, आपको वो पूरा अपना राज्य क्षेत्र जो है वो ब्रिटिश शासन के अधीन करना होगा। ये बात है। तो इस प्रकार की कंडीशन यहाँ डलहौजी क्रिएट करता है। पहला शिकार इसका सतारा बनता है 1848 में, उसका अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया जाता है। उसके बाद एक क्रम से यहाँ पे जैतपुर संभलपुर को आप देखते हैं तो ये अठारह सौ उनचास में शिकार बन जाते हैं। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे जो भगत है, ये भगत नहीं है बघाट है, ठीक है, ये बघाट है, इसको सुधार लीजिएगा। बघाट का 1850 है। उदयपुर को अगर आप देखेंगे तो ये 1850 है। नागपुर को देखिए तो ये अठारह सौ चौवन है और यहाँ झांसी का अठारह सौ तिरपन होगा, ठीक, ये अठारह सौ तिरपन है, डेट यहाँ सही नहीं है। अवध को सबसे अंत में विलय किया जाता है अठारह सौ छप्पन में, कुशासन का आरोप लगाकर। ये राज्य का जो हड़पने का तरीका था डलहौजी का, उसमें ज़्यादातर इसने इसने जो पॉलिसी अपनाई थी वो गोद निषेध वाली थी, मतलब दत्तक को यहाँ पे वैध नहीं मानते थे, जो अपना जायज पुत्र होता था उसको यहाँ वैलिड माना जाता था। लेकिन अवध को, अवध के ऊपर पूरा कुशासन का आरोप लगा के इसका भी विलय कर लिया जाता है। अब इसके बाद ब्रिटिश जो भारत था, यानी ब्रिटिशों के अधीन जो भारत था, उसकी विदेश नीतियाँ कैसी थी, तो उसमें आंग्ल नेपाल संबंधों को आपको देखना है। संगोली की संधि आप जरूर देख लीजिएगा 1816, आंग्ल बर्मा संबंध, इसके अलावा प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध 1824-26, द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ चौवन, तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ पचासी और आंग्ल तिब्बत संबंध जो है वो भी देखने की आवश्यकता है। तो ये सब चीज़ें हैं, हालांकि ये प्रीलिम्स के लिए उतनी उपयोगी नहीं है, प्रीलिम्स के लिए डेट इसमें इस्तेमाल की जा सकती है। आगे चलते हैं, यहाँ देखिए लासा की संधि, और ये जो लासा की संधि है ये 1904 की है। अब ये समय किसका था? ये कर्जन का समय था। और लासा की संधि में उसकी जो नीतियां होती हैं वो अंग्रेजों के लिए बहुत ज़्यादा सफलतादायक सिद्ध नहीं होती। इसके बाद आंग्ल अफगान संबंध को आप देखेंगे, ऑकलैंड की जो अफगान नीति थी उसके बारे में देखेंगे। अंग्रेजों को जब यहाँ पे मराठों और जो मैसूर साम्राज्य है उसकी ओर से खतरा समाप्त होता है तो एक नया खतरा सिर उठाने लगता है जो कि है अफगान। अफगानों का इन्हें बार बार चैलेंज मिलता है और ये परेशान होते हैं। तो अब जो ऑकलैंड था उसके समय में अफगानों के प्रति क्या नीति थी वो देखेंगे। उसके अलावा पहला आंग्ल अफगान युद्ध जो है अठारह सौ उनतालीस से लेकर बयालीस वाला, उसको देखना है। जॉन लॉरेंस की जो अक्रियता की नीति थी, मतलब निष्क्रियता वाली जो नीति इसकी थी, वो आप देखना चाहेंगे। उसके बाद लिटन की अफगान नीति है, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध है सत्रह सौ, माफ कीजिएगा, अठारह सौ सत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी वाला। इसके बाद गंडमक की संधि है। ये जो ट्रीटीज़ है इनसे डेट पूछी जाती है, जैसे लासा की संधि है, गंडमक की संधि है, तो गंडमक की संधि की जो डेट है वो कौन सी है? ये अठारह सौ उन्यासी की। इसके बाद जो यहाँ पे नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट वाले फ्रंटियर रेंज थे या रीजन आप कह, कह सकते हैं, उत्तर पूर्वी सीमांत प्रांत थे, इनके आधार पे अगर देखा जाए और यहाँ पर वास्तव में जो दिशा दी है वो गलत दी है। डूरंड समझौते का संबंध किससे है? ये अफगानिस्तान और भारत के बीच में बॉर्डर रेखा वाला जो संबंध था उससे है। तो इसमें ये पश्चिमी होगा, ठीक, यहाँ पे पूर्वी नहीं होगा बल्कि पश्चिमी होगा। और इसको कहा जाता था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, मतलब एन डब्ल्यू एफ पी कहा जाता था, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, यानी ये उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत थे। तो वहाँ पे जो सीमावर्ती क्षेत्र थे उसमें डूरंड समझौता होता है अठारह सौ तिरानवे में, और भारत और अफगानिस्तान के बीच में एक बॉर्डर तय किया जाता है, जिसका कि मैक्सिमम पार्ट अभी पीओके में चला गया है। पीओके यानी जो पाक, पाकिस्तान के अधिकृत कश्मीर है उसमें चला गया है, और कुछ ही हिस्सा हमारे पास है। इसीलिए डूरंड रेखा की लंबाई को लेकर अभी जो मतभेद है वो दिखाई पड़ता है। फिलहाल देखिए इसके बाद जनजातीय आंदोलन हमें देखने हैं। जनजातीय आंदोलनों में सबसे पहले देखिए पहाड़िया विद्रोह को। 1778 में राजमहल की पहाड़ियों में लड़ाकू जनजाति थी पहाड़िया, और उसकी जो भूमि थी उस पर ब्रिटिश अतिक्रमण के विरुद्ध आंदोलन किया जाता है। उसके बाद आप चुआर विद्रोह को देखेंगे तो चुआर विद्रोह जो है ये चुआर जनजाति के द्वारा किया जाता है 1776, और इस विद्रोह का मुख्य कारण अंग्रेजों की शोषणपूर्ण आर्थिक नीतियां थी। कोल विद्रोह को आप देखिए छोटा नागपुर में कोलों ने बुद्धो भगत के या बुद्धू भगत के नेतृत्व में 1831 में यह विद्रोह किया था। विद्रोह का कारण क्या था? तो विद्रोह का कारण यह था कि अंग्रेजों द्वारा उस क्षेत्र में जो कोल आदिवासी थे या कोल जनजाति के लोग थे उनकी जमीनें दीकुओं को दी जा रही थी। दीकू मतलब बाहरी, जो बाहरी शोषण करता है उनको दी जा रही थी, और ये सबसे बड़ा विद्रोह का कारण था, और इस विद्रोह को कुचल दिया जाता है, ये आप जानते ही हैं। उसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ पे हो और मुंडा विद्रोह को आप देखेंगे तो हो और मुंडा विद्रोह में यहाँ पे कई खंड हैं, जैसे कि आप अ वाले को देख रहे हैं, राजा पराहत के नेतृत्व में हो जनजातियों के द्वारा 1827 में सिंहभूम और छोटा नागपुर वाला जो क्षेत्र है वहां पे विद्रोह होता है। सिंहभूम जिले को अंग्रेजों के द्वारा हस्तगत किए जाने के विरोध में ये सब हो रहा था। इसके बाद हो और मुंडा जनजातियों द्वारा संयुक्त रूप से फिर से 1831 में अंग्रेजों की नई जो भू राजस्व पद्धति थी उसके विरोध में, ये कई चरण में होता है। कुछ जो विद्रोह थे वो एक बार होते हैं और कुछ समय तक चलते हैं, और कुछ जो है वो कुछ समय तक होते हैं फिर शांत हो जाते हैं, फिर उठकर खड़े होते हैं, तो ये चरणबद्ध तरीके से होते हैं। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे 1831 में फिर से खड़ा होता है मुंडाओं तथा बुरसा मिंडा, मुंडा के नेतृत्व में। यहाँ पे कहा गया मुंडाओं का जो बिरसा मुंडा के नेतृत्व में यहाँ पे विद्रोह होता है, इसे मुंडा विद्रोह कहा जाता है। बिरसा जो थे ये मुंडा जनजाति के लीडर थे, और ये जितने भी मुंडा आदिवासी होते हैं उन्हें इकट्ठा करते हैं और आज़ादी का मतलब बताते हैं, शोषण की, शोषण का जो यहाँ पे स्वरूप था उसे समझाते हैं। तो ये सब चीज़ें इनके नेतृत्व में 1899 यहाँ आप देख रहे हैं सन 1900 रांची का जो दक्षिण क्षेत्र था यानी झारखंड में वर्तमान में चला गया, तो वहाँ पे ये जो विद्रोह है ये सक्रिय रहता है। बिरसा मुंडा को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाता है। इसके बाद ये देखिए ये यूपीएससी जो है ये 2020 का जो प्रीलिम्स था उसमें पूछ चुका है कि उलगुलान क्या चीज़ है, ये उलगुलान जो है इसका संबंध किससे है? तो ये असल में क्या है, ये मुंडा विद्रोह से जुड़ा हुआ है। मुंडा विद्रोह भी समय समय पर भड़का था, लेकिन बिरसा मुंडा के नेतृत्व में जो यहाँ पे आंदोलन चला था, अभियान चला था, उसको उलगुलान कहा जाता है। ठीक, तो 1860 से लेकर 1920 के बीच में ये चलता है। और ऐसा नहीं है कि ये हमारे study for civil services के पीडीएफ में पहली बार ऐड किया गया है, ये पिछले दो साल से ऐसे ही है उलगुलान, और इससे क्वेश्चन बना था और इसकी पिक्स भी हमने शेयर की थी पिछले साल। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टेट पीसीएस में ही हमारी पिक्स काम करती है, जो यूपीएससी है उसमें भी हमारी पिक्स जो करंट अफेयर वाली होती है या स्टैटिक पोर्शन वाली, उससे बहुत सारे क्वेश्चन फंसते हैं, तो आप इन्हें देख सकते हैं। फिलहाल देखिए तो यहाँ पे मुंडा जो थे, मतलब बिरसा मुंडा, उन्होंने इस शोषण का समर्थन किया था, माफ कीजिएगा इस विद्रोह का समर्थन किया था। मतलब विद्रोह कौन सा होता है? उलगुलान विद्रोह होता है और इसको बाद में जो बिरसा मुंडा है उनका नेतृत्व प्राप्त हो जाता है। सामंती और जमींदारी व्यवस्था को प्रारंभ किए जाने का तथा जो साहूकार और ठेकेदार थे उनके द्वारा शोषण किए जाने का जो विरोध है वो यहाँ पर दिखाई देता है। इसके बाद संथालों का विद्रोह तो बहुत ज़्यादा उग्र था, जैसे मुंडा विद्रोह आप देखते हैं वैसे ही ये बहुत ज़्यादा हिंसक विद्रोह था। और संथालों द्वारा सीधो और कानू जो थे उनके नेतृत्व में, सिद्धू और कानू इन्हें कहा जाता था। तो 1855-56 का जो समय था, बिहार और स्थानीय जो जमींदार थे, मतलब बिहार क्षेत्र में ये सक्रिय होता है, स्थानीय जमींदार और जो महाजन होते थे जो कि यहाँ पे धन मनी लेंडर कहे जाते हैं, तो इस प्रकार के लोगों के शोषण के विरोध में ये चलता है। और कालांतर में ये जो विद्रोह है ये अंग्रेजी विरोध विरोधी आंदोलन का रूप धारण कर लेता है। मतलब शुरुआत इसकी कैसे होती है? जो लैंडलॉर्ड्स का शोषण होता था उसके खिलाफ होती है, जमींदारों के शोषण के विरुद्ध ये आवाज़ उठाते हैं। लेकिन बाद में ये देखते हैं कि अंग्रेज़ों का जो जमींदार है उनको पर्याप्त शोषण मिल रहा है, पर्याप्त समर्थन मिल रहा है, यहाँ वो देखते हैं। मतलब होता ये है कि जब जमींदारों को ये एकदम से परेशान कर देते हैं, उग्र उनके खिलाफ हो जाते हैं, तो जमींदार जाकर अंग्रेज़ों से सपोर्ट मांगते हैं और अंग्रेज़ यहाँ खुशी खुशी उन्हें सपोर्ट देते हैं क्योंकि ये चाहते ही यही थे कब्जा करना। उसके बाद जब जमींदारों के सिर पर अंग्रेज़ों का हाथ यानी संरक्षण वाला हाथ स्थापित हो जाता है तो इससे काफ़ी ज़्यादा ये भड़क जाते हैं, मतलब जो संथाल होते हैं, और उसके बाद इनकी जितनी भी बगावत है वो अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाती है और ये अंग्रेज़ विरोधी आंदोलन काफ़ी ज़्यादा हिंसक हो जाता है। अंत में इसे कुचल दिया जाता है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरह से नृशंस रहता है, इसमें मार काट भी मचती है। इसके बाद खोंड विद्रोह को आप देखेंगे तो ये चक्र विश्नोई के नेतृत्व में आयोजित होता है अठारह से लेकर अठारह सौ छप्पन और फिर एक बार 1914 में। तमिलनाडु से लेकर बंगाल तक फैले हुए पहाड़ी क्षेत्रों में, उड़ीसा में 1914 में ये सक्रिय रहता है। तो अलग अलग क्षेत्र इसके हैं। जनजातीय रीति रिवाजों में हस्तक्षेप किए जाने पर और नए कर आरोपित किए जाने पर यह विरोध के एवज में आरंभ किया गया था, इसे हमने देखा। इसके बाद आप नैकदा को देख रहे हैं तो नैकदा 1860 वाला है और मध्य प्रदेश और गुजरात में सक्रिय रहता है। अंग्रेजों और सवर्ण हिंदुओं के विरुद्ध ये चलाया जाता है। अंग्रेजों ने आंदोलन को समाप्त कर दिया। इसके बाद रखारवाड़ विद्रोह है, रखारवाड़ों के द्वारा ये 1870 में बिहार में शुरू किया जाता है और भू राजस्व की नीतियों के विरोध में ये चलता है। खोड़ा खोंडा या खोंडा डोरा विद्रोह इसको कहा जाता है। तो खोंडा डोरा नाम की एक जनजाति थी और कोरा मलाया के नेतृत्व में, ये लीडर का नाम है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, खोंडा डोरा क्या है, ये जनजाति का नाम है और कोरा मलाया जो है ये लीडर का नाम है। तो इनके नेतृत्व में सन 1900 में विशाखापत्तनम का जो डावगुर क्षेत्र था वहां पे ये शुरू होता है और कोरा मलाया ने खुद को अलौकिक शक्तियों से संपन्न होने का दावा किया था और अंग्रेजों ने विद्रोहियों को मौत के घाट उतार दिया था। तो ये पूरा मामला है। इसके बाद आप भील विद्रोह को देखेंगे तो भील विद्रोह जो है ये 1817 से लेकर 19 के बीच में चलता है, 1913 तक ये सक्रिय रहता है और पश्चिमी घाट क्षेत्र में मतलब ये समय समय पर एक्टिवेट होता है। ऐसा नहीं कि 1800 से लेकर ये सन 1913 तक चल रहा है, बीच बीच में इसमें गिरावट आती है, फिर उठकर खड़ा होता है ऐसे। और इसमें आप देख रहे हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो शासन था 1817-19 वाला, उसमें विरोध और भील राज्य की स्थापना के लिए इसको चालू किया गया था। उसके बाद भुयान और जुआंग विद्रोह को आप देख रहे हैं तो भुयान, जुआंग और कलो द्वारा प्रथम विद्रोह का नेतृत्व रत्ना नायक ने किया था। यहाँ जो लीडर का नाम है ध्यान दीजिएगा, रत्ना नायक। और द्वितीय विद्रोह का नेतृत्व धरणीधर नायक के द्वारा किया गया था।
यहाँ नायक कौन है? धरणीधर है। अठारह सौ सड़सठ से लेकर अड़सठ और अठारह सौ इक्यानवे से लेकर तिरानवे, क्योंझर उड़ीसा वाला क्षेत्र। और उन्नीस सौ सड़सठ में स्थानीय राजा की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद अंग्रेजों द्वारा उत्तराधिकार के प्रश्न पर हस्तक्षेप किए जाने के विरोध में ये स्टार्ट हो जाता है। तो ये कुछ मामला था जिसे कि हमने यहाँ पर देखा। उसके बाद आगे बढ़, यहाँ आप ताना भगत का विद्रोह देख रहे हैं। तो ताना भगत का जो विद्रोह है उसमें आप देखिए कि मुंडा और ओरांव जनजातियों द्वारा चलाए जा रहे हैं इस आंदोलन का नेतृत्व भगत भगत और बलराम भगत ने किया था। यहाँ पे देखिए नाम दिया है, इस नाम को आपको देख लेना चाहिए। ये जतरा भगत और बलराम भगत थे जिसके द्वारा इस आंदोलन को पूरा नेतृत्व मिलता है। और उन्होंने कहा था, मतलब जतरा भगत और बलराम भगत जो थे उनके द्वारा ये वक्तव्य दिया गया था कि जनजातियों की रक्षा के लिए ईश्वर का एक अवतार पैदा होगा। और 1914-15 में छोटा नागपुर वाले क्षेत्र में दीकुओं द्वारा हस्तक्षेप किए जाने के विरोध में ये शुरू होता है। मतलब बाहरी जो आकर यहाँ पे स्थानीय आदिवासियों की या जनजातियों की जमीन छीनने का काम करते थे उनको दीकू कहा जाता था इनकी भाषा में। तो इनका जब हस्तक्षेप स्टार्ट होता है तो इसलिए बगावत स्टार्ट हो जाती है। इसके बाद पहला रंपा विद्रोह, ये प्रथम है, ये अठारह सौ उन्यासी की डेट है। और विजागपट्टनम जिला जो है वहाँ पे विजागपट्टनम पहाड़ी के रंपा क्षेत्र में ये पहाड़ी जनजातियों के द्वारा विद्रोह किया जाता है और प्रेसिडेंसी की जो ब्रिटिश सरकार है उसके विरुद्ध ये विप्लव के तौर पे देखा जाता है। यह विद्रोह ब्रिटिश सरकार द्वारा ताड़ी बनाने के अवैध, ताड़ी बनाने वाला जो काम था उसको अवैध कृत्य घोषित किए जाने पर या उस पर कर लगाने के लिए जो उसके विरोध में उठाई गई आवाज़ है उसके तौर पे देखा जाता है। मतलब ये है कि ताड़ के पेड़ से ताड़ी निकाली जाती है जो कि एक मादक पदार्थ है और ये मादक पदार्थ मतलब इसे अवैध घोषित कर दिया गया। मतलब इसे जैसे आप ताड़ के पेड़ पर से ताड़ उतार कर और उसकी ताड़ी बनाकर उसे बेच रहे हैं या उसे पीने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये तरीका जो था इसको अवैध घोषित कर दिया गया और इसके लिए सरकारी परमिशन आवश्यक थी, मतलब सरकार ने उस पर अपना नियंत्रण करके टैक्स लगा दिया। तो इसी के विद्रोह में यहाँ पे आवाज़ उठती है। और ताड़ी बनाना इन पहाड़ी जनजातियों की संस्कृति का हिस्सा था, वो पहले से चल रहा था। हालांकि ताड़ी बहुत फायदेमंद नहीं होती है, मादक पदार्थ होता है और ये मतलब यहाँ पे नशाखोरी को बढ़ावा देने वाला था फिलहाल। तो इसके प्रतिबंध से वो उग्र हो जाते हैं और विद्रोहियों को अंततः दबा दिया जाता है और एक बड़ी संख्या में विद्रोही जो थे उनको काला पानी भेज दिया जाता है, यानी अंडमान जेल। ये आपने देखा, ये पहला रंपा विद्रोह था, इसका कारण था वही ताड़ी पर जो यहाँ रोक लगती है और टैक्स लगा दिया जाता है। इसके बाद जो दूसरा वाला है उसको देख लीजिए, तो गोदावरी का जो उत्तर वाला क्षेत्र है, मतलब गोदावरी जिला, उसके उत्तर में स्थित रंपा क्षेत्र की जो जनजातियां थीं उन्होंने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध अगस्त 1922-1924 का जो समय था, मतलब अगस्त 1922 से लेकर मई 1924 तक का जो समय था, उसमें अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में विरोध किया था। ये दूसरा वाला है, ध्यान दीजिएगा। जो द्वितीय रंपा विद्रोह है उसमें अल्लूरी सीताराम राजू का नाम जुड़ता है। और यह जो विद्रोह था ये पुराने मुद्दे जितने भी थे पीछे वाले, उसमें साहूकारों द्वारा शोषण, इसके अलावा झूम कृषि और जितने भी इस प्रकार की खेती थी उस पर रोक लगाना अंग्रेजों के द्वारा। अंग्रेजों ने ये काम तो ठीक किया था, मतलब जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन था उस पर इन्होंने लगाम लगाने का प्रयास किया था और ये वास्तव में पूरे क्षेत्र के लिए घातक सिद्ध हो सकता था। मतलब झूम कृषि आप अभी भी देख रहे हैं कि जो पूर्वोत्तर वाला क्षेत्र है भारत का, वहाँ निर्वनीकरण बहुत तेजी से हुआ है। मतलब पहले की तुलना में वहाँ पे जंगलों की तादाद घटी है, हालांकि वनावरण इतना सघन है कि अभी भी अंतर दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन वन स्थिति रिपोर्ट की अगर आप तुलना करें 2017 और 19 की, तो देखेंगे कि वहाँ पे वनावरण में कमी आई।
बढ़ा नहीं है, उसकी तुलना में भारत के अन्य क्षेत्रों में बढ़ा है। तो कारण क्या है? वहाँ पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन एक गंभीर समस्या है और ये जनजातियों के द्वारा ही की जाती है। मतलब एक जमीन बंजर हो गई तो उसको छोड़कर आगे की जो जंगल वाली जमीन है उसमें आग लगा के उसको साफ करते हैं और वहाँ पे फिर खेती करते हैं। तो इससे मृदा अपरदन और जमीन का तो ह्रास होता ही है, साथ साथ जो जंगल है उनका भी विनाश होता है। और ऐसे में अगर आग अनियंत्रित हो जाती है तो जंगल में पूरे फैल जाती है, जो वन्य जीव हैं वो भी नष्ट होते हैं, जंगल तो जलते ही हैं। ये सब समस्याएं हैं और इसको जनजातियों को समझाना बहुत टेढ़ा काम होता है। ये लोग जो है किसी की सुनना नहीं चाहते। तो यहाँ पे अंग्रेज क्या करते थे, ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन को रोकने का प्रयास करते थे और इसके लिए भी इन्हें विद्रोह झेलना पड़ता था। तो कुछ काम इन्होंने प्रशंसनीय किए हैं, केवल कुछ, और बाकी जो है वो तो शोषण वाले ही हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ तक हमने देखा, मतलब चराई के जो संबंधित अधिकार थे और झूम कृषि, उस पर रोक लगा दिया गया और वन विभाग के कानून बना दिए गए ताकि जंगलों का विनाश इस प्रकार से न हो। तो इसको लेकर यहाँ पर विरोध होता है। लेकिन इसका तात्कालिक कारण क्या था? रंपा विद्रोह जो दोबारा उठकर खड़ा होता है, तो तात्कालिक कारण गुंडेम का जो बास्टियान नाम का अलोकप्रिय तहसीलदार है वो बनता है। इसने आदिवासियों से बिना मजदूरी लिए जंगल में सड़क निर्माण का कार्य शुरू कराने का प्रयास किया और 6 मई 1924 को राजू को गिरफ्तार किया गया। भागने का प्रयास करते हुए उन्हें गोली मार दी गई और अंत में सितंबर 1924 का जो समय था उसमें ये विद्रोह समाप्त हो जाता है। ये कुछ चीजें। इसके बाद आप झारखंड आंदोलन को देखेंगे तो झारखंड आंदोलन जो है ये छोटा नागपुर के जो आदिवासी हैं उनके द्वारा किया जाता है। 1920 से इसकी शुरुआत होती है और छोटा नागपुर से ये होते होते पूरे बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का जो क्षेत्रीय हिस्सा है वहां तक फैल जाता है। इसके बाद 1937 में आदिवासियों की महासभा होती है, उन्नीस सौ उनचास में क्षेत्रीय झारखंड दल की स्थापना होती है। ये सारे काम इस समय होते हैं। तो ये झारखंड का पूरा क्षेत्रीय आंदोलन है। लेकिन ये बात है कि झारखंड वाले क्षेत्र में ही ये सीमित नहीं रहता है, आसपास के इलाकों में भी, यहाँ तक कि बंगाल तक ही चला जाता है। उसके बाद आप नीचे देखिए वन सत्याग्रह है। तो वन सत्याग्रह क्या था? ये चेंचू जनजातियों के द्वारा चलाया गया था और 1920 का जो दशक था उसमें ये चलता है आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में। और इसके बाद पलामू के जो खारवाड़ थे उनके द्वारा ये 1930 के दशक में बिहार में चलाया जाता है। मतलब वन सत्याग्रह को चलाने वाली यहाँ जो जनजातियां हैं उनके नाम दिए उसमें चेंचू और पलामू को आप देख रहे हैं। तो चेंचू जो थे ये आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में और समय है 1920 वाला, मतलब वो डिकेड था, दशक। और उसके बाद 1930 का जो दशक था उसमें बिहार में ये पलामू के जो खारवाड़ थे उनके द्वारा। इसके बाद इन विद्रोहों का मुख्य कारण क्या था, क्या वजह बन गई? तो वजह ये थी कि अंग्रेजों द्वारा वनों का अधिग्रहण करके नए वन अधिनियम जो है वो लागू किए जा रहे थे। जंगल को ये अपनी संपदा समझते थे, मतलब जंगल उनका, उनकी बपौती है ऐसा समझते थे, और बपौती है तो ठीक है भाई उसका संरक्षण करो, लेकिन ये नष्ट करने का भी काम करते थे। क्योंकि इनका पूरा जीवन जंगल पे ही आश्रित होता था, जंगली उत्पादों का ही ये सेवन करते थे, उसी से अपनी आजीविका कमाते थे। लेकिन उसी नासमझी में ये जंगलों का नुकसान भी करते थे, मतलब जहाँ नहीं करना चाहिए वहाँ भी कर देते थे, समझ का अभाव था और इन्हें समझाना टेढ़ी खीर से दो होता था। तो अंग्रेजों ने क्या किया, यहाँ पे जो जंगल कानून है उन्हें बना दिया, मतलब वन के अधिनियम बना दिए ताकि कानून के सहारे इन्हें कड़ाई से रोका जा सके, और इसीलिए ये बगावत उठकर खड़ी होती है। इसके बाद आप गोंड विद्रोह को देखेंगे तो गोंड विद्रोह जो है ये 1940 के दशक में गोंड धर्म के जो अनुयायी थे उनको एकता के सूत्र में बांधने के लिए शुरू किया गया था।
यहाँ तक आपने जो जनजातीय विद्रोह हैं या क्षेत्रीय आंदोलन थे उनके बारे में देखा, और इसका एकमात्र कारण आप देख रहे हैं घुमा फिरा कर, चाहे वजह कुछ और रही हो, रही मतलब रही हो या ना रही हो, लेकिन अंग्रेजों का शोषण, उनकी जो तत्कालिक नीतियाँ थीं, चाहे वो अच्छी रही हो या खराब रही हो, जैसे कि वन अधिनियम है या शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे रोक है, इस प्रकार के जो फायदेमंद कानून है उनके भी विरोध में यहाँ आवाज़ें उठती हैं। लेकिन खास जो कारण होता है वो शोषण वाला रहता है, मतलब जमींदार जो थे वो किसानों का एकदम बेवजह और बेहिसाब शोषण करते थे, और किसान कौन होते थे? ये आदिवासी मजदूर होते थे। तो ये परेशान होकर उनके खिलाफ आवाज़ उठाते थे, जमींदार जाकर अंग्रेजों से संरक्षण मांगते थे, अंग्रेज यहाँ पे बीच में इंटरफियर करते थे और उसके बाद युद्ध जो था वो अंग्रेजों के खिलाफ हो जाता था। तो यही पूरा मामला है, इसे हमने देखा। अब इसके बाद जो आगे वाला सेगमेंट है उसमें देखना है पूर्वोत्तर के सीमांत जनजातीय आंदोलन। अब इसमें दो धड़े हैं, एक तो 1857 से पहले वाला है और दूसरा जो है वो अठारह सौ सत्तावन यानी 1857 के रिवॉल्ट के बाद वाला है। मतलब ये बीच में एक विभाजक रेखा है जो कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के तौर पर दिखाई देती। फिलहाल पहले वाला पहले देखते हैं। तो इसमें यह कहा गया कि अहोम विद्रोह पहले, और क्षेत्र असम था, अहोम विद्रोह के बारे में आप जानते ही हैं। 1828 से 33 बर्मा युद्ध के बाद, जो बर्मा युद्ध होता है उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अपने वायदे को पूरा न किए जाने के कारण कंपनी ने बल का प्रयोग किया और विद्रोह को कुचल दिया और राज्य का विभाजन कर दिया। कहने का मतलब यह है कि कंपनी ने यहाँ पर लंबा चौड़ा वादा किया था और जब ये जीत जाते हैं, मतलब अंग्रेजों की यहाँ पे विजय होती है, तो उसके बाद ये अपना वादा नहीं पूरा करते और बल का इस्तेमाल करके इस विद्रोह को कुचल देते हैं और राज्य का बंटवारा कर देते हैं। इसके बाद खासी विद्रोह को आप देखेंगे तो खासी विद्रोह 1830 के दशक में जयंतिया और गारो जो पहाड़ी क्षेत्र था वहां पर होता है, और यहाँ पे नुकलोब शासक तीरथ सिंह और बार मानिक, ये भार मानिक कहे जाते हैं, इनके अलावा मुकुंद सिंह, ये सब इनका नेतृत्व करते हैं। मतलब तीरथ सिंह है, इसके अलावा भार माणिक है और मुकुंद सिंह है, इनके द्वारा ये पूरा नेतृत्व इस विद्रोह का दिया जाता है। और अंग्रेजों द्वारा ये पहाड़ी क्षेत्र जो है इसमें हस्तक्षेप किया जा रहा था, और हस्तक्षेप किस प्रकार का था वो डिटेलिंग है, लेकिन उसी के विरोध में ये उठा था। इसके बाद सिंह फोर्स का विद्रोह जो है इसको आप देख रहे हैं तीसरे नंबर पे। 1830 के दशक में असम का जो ये विद्रोह है इसका नेतृत्व रनुआ गोसाई ने किया था। ये क्षेत्र कौन सा है? असम है, और यहाँ पे नेता का नाम याद रखना है आपको, रनुआ गोसाई, इनके द्वारा किया गया था। और इसका कारण इस क्षेत्र में अंग्रेजों के द्वारा आधिपत्य स्थापित करने का प्रयास करना था। अंततः विद्रोह कुचल दिया गया, अंततः इस विद्रोह को एकदम दबा दिया गया। ये सब चीजें हमने देखी। अब जो इस लेक्चर का अगला पार्ट होगा उसमें हम देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के बाद वाले विद्रोह, मतलब बीच में एक विभाजक रेखा है, उसके बाद क्या होता है ये हमें देखना है। लेकिन इस लेक्चर में इतना ही, और तब तक के लिए नमस्कार।